नमस्कार साथियों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel पर। दोस्तों, आज की वीडियो में हम UP Police यूपी GK के कुछ महत्वपूर्ण प्रश्नों के बारे में बात करेंगे। दोस्तों, यदि आप यूपी कांस्टेबल की तैयारी कर रहे हैं तो यह वीडियो आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण होने वाली है। यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। तो चलिए बिना किसी देरी के शुरू करते हैं आज का वीडियो। पहला प्रश्न है, उत्तर प्रदेश दिवस किस तिथि को मनाया जाता है? उत्तर प्रदेश दिवस किस तिथि को मनाया जाता है? इसका उत्तर हो जाएगा सी, 24 जनवरी को। दूसरा प्रश्न है, उत्तर प्रदेश में लाख बहोस पक्षी विहार किस जनपद में स्थित है? तो इसका उत्तर हो जाएगा सी, कन्नौज जिला। तीसरा प्रश्न है, उत्तर प्रदेश के किस जिले को चार राज्यों की सीमा स्पर्श करती है? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा सी, सोनभद्र। चौथा प्रश्न है, नोएडा उत्तर प्रदेश के किस जिले में अवस्थित है? तो नोएडा उत्तर प्रदेश के गौतम बुद्ध नगर जिले में स्थित है। पांचवा प्रश्न है, निम्नलिखित जनपदों में से कौन क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे छोटा है? तो इसका उत्तर हो जाएगा वाराणसी। छठा प्रश्न है, उत्तर प्रदेश का सबसे पूर्वी जिला कौन सा है? तो इसका सही उत्तर है सी, बलिया। सातवां प्रश्न है, कौन सा राज्य उत्तर प्रदेश का सीमावर्ती राज्य है? तो उत्तर प्रदेश का सीमावर्ती राज्य राजस्थान है। कौन सा जिला उत्तर प्रदेश के बुंदेलखंड क्षेत्र से संबंधित है? तो इसका उत्तर है बी, महोबा जिला। नौवां प्रश्न है, कौन सा देश भारतीय राज्य उत्तर प्रदेश किससे सीमा साझा करता है? और इसका सही उत्तर है बी, नेपाल। नेपाल जो है उत्तर प्रदेश से सीमा साझा करता है। निम्न में किस राज्य की सीमा उत्तर प्रदेश से नहीं लगती है? तो इसका उत्तर है ए, पंजाब। ग्यारहवां प्रश्न है, उत्तर प्रदेश की सीमा रेखा भारत के कितने राज्यों से मिलती है? इसका सही उत्तर है ए, आठ राज्य। दोस्तों कमेंट में बताइए कि वो आठ राज्य कौन से हैं। बारहवां प्रश्न है, बुंदेलखंड आर्थिक क्षेत्र में जनपदों की संख्या कितनी है? इसका सही उत्तर है बी, सात जनपद।
तेरहवां प्रश्न है, उत्तर प्रदेश के किस शहर को पूर्व का ग्रास नाम से जानते हैं? तो कन्नौज शहर को हम लोग पूर्व का ग्रास नाम से जानते हैं। चौदहवां प्रश्न है, किस शहर को अभी तक राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र में सम्मिलित नहीं किया गया है? और इसका उत्तर है बी अलीगढ़। पंद्रहवां प्रश्न है, कौन सा जिला उत्तर प्रदेश और बिहार की सीमा पर स्थित है? उसका उत्तर है सी बलिया जिला। सोलहवां प्रश्न है, कौन सा जिला मध्य प्रदेश के साथ सीमा साझा नहीं करता है? और इसका उत्तर है बी अलीगढ़। सत्रहवां प्रश्न है, उत्तर प्रदेश के किस जिले में सर्वाधिक वर्षा होती है? तो गोरखपुर में सबसे ज्यादा वर्षा होती है। अठारहवां प्रश्न है, विजय सागर पक्षी विहार उत्तर प्रदेश के किस जिले में स्थित है? तो इसका उत्तर हो जाएगा महोबा जिला। उन्नीसवां प्रश्न है, उत्तर प्रदेश में मयूर संरक्षण केंद्र किस स्थान पर स्थित है? तो इसका सही उत्तर है ए मथुरा। बीसवां प्रश्न है, उत्तर प्रदेश के किस जिले में नवाबगंज पक्षी विहार है? तो इसका उत्तर है उन्नाव। उन्नाव में नवाबगंज पक्षी विहार स्थित है। दोस्तों, अगर यहाँ तक आपने वीडियो देखी होगी तो हमारी वीडियो जरूर पसंद आ रही है तो इसे लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। शेखा झील के नाम से एक नया राष्ट्रीय पक्षी विहार कहाँ निर्माण किया जा रहा है? और इसका उत्तर है बी अलीगढ़ में। बाईसवां प्रश्न है, कौन सा नदी उत्तर प्रदेश राज्य से होकर प्रवाहित नहीं होती है? इसका उत्तर है ए गंडक नदी। तेईसवां प्रश्न है, गंगा नदी उत्तर प्रदेश के किस जनपद से प्रवेश करती है? और इसका उत्तर है ए बी बिजनौर। चौबीसवां प्रश्न है, उत्तर प्रदेश में कौन सा क्षेत्र सर्वाधिक बाढ़ प्रभावित है? इसका उत्तर हो जाएगा ए पूर्वी क्षेत्र। अगला प्रश्न है, उत्तर प्रदेश में कृषक समृद्धि आयोग का गठन किस वर्ष किया गया था? इसका उत्तर है सी 2017 में। छब्बीसवां प्रश्न है, उत्तर प्रदेश ट्यूबवेल सिंचाई के क्षेत्र में कौन से स्थान पर है? और इसका उत्तर हो जाएगा ए पहले स्थान पर। सत्ताईसवां प्रश्न है, उत्तर प्रदेश का प्रमुख तिलहनी फसल कौन सा है? इसका उत्तर है राई तथा सरसों।
अट्ठाईसवां प्रश्न है, उत्तर प्रदेश में आंवले का सबसे ज्यादा उत्पादन करने वाला जिला कौन सा है? तो इसका उत्तर है ई प्रतापगढ़। उनतीसवां प्रश्न है, कौन सा राज्य भारत का शक्कर का प्याला कहलाता है? तो उत्तर प्रदेश को शक्कर का प्याला नाम से जाना जाता है, इसलिए इसका उत्तर सी सही हो जाएगा। तीसवां प्रश्न है और इस वीडियो का लास्ट प्रश्न है, उत्तर प्रदेश के किस क्षेत्र में केसर का उत्पादन होता है? और इसका उत्तर है सी मैदानी क्षेत्र। वैसे केसर का उत्पादन सबसे ज्यादा कश्मीर के अंदर होता है। इस वीडियो में हम आपको एक क्वेश्चन दे रहे हैं जिसका उत्तर आप हमें कमेंट करके बताइए। तो क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश की सबसे लंबी नहर कौन सी है? इसके ऑप्शंस हैं ए गंगा नहर, बी यमुना नहर, सी शारदा नहर, डी घाघरा नहर। तो दोस्तों कमेंट में इसका उत्तर जरूर बताइएगा। अगर वीडियो हमारी पसंद आई हो तो इसे लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और अपने ज़रूरतमंद दोस्तों को शेयर कीजिए। धन्यवाद।